दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Bestan Banks में, जहां हम हमेशा आपके लिए बैंकिंग और फाइनेंस से रिलेटेड वीडियोस लाती रहते हैं। गाइज आज के इस video में हम आपको batane wale hain कि आप घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन या फिर कंप्यूटर से बैंक ऑफ बड़ौदा में एक zero balance saving account के लिए कैसे यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। गाइज यदि आप भी चाहते हो कि एक गवर्नमेंट बैंक में अपना बैंक अकाउंट खुलवाना, तो यहाँ पर बैंक ऑफ बड़ौदा आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। गाइस अकाउंट को खुलवाने के लिए यहाँ पर आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, अकाउंट को खुलवाने के बाद आपको यहाँ पर क्या-क्या फ़ायदे मिलेंगे, साथ ही साथ यहाँ पर आपको ATM card, chequebook, passbook, mobile banking और इंटरनेट बैंकिंग की फैसिलिटी आपको कैसे मिलेगी, इस वीडियो के अंत तक हम आपको बताएंगे। तो गाइस यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले ताकि हमारे आने वाले वीडियोस आपको सबसे पहले मिल सकें। तो चलिए अब जान लेते हैं कि सबसे पहले आपको अकाउंट कैसे ओपन यहाँ पर करना है। तो गाइज अकाउंट को ओपन करने के लिए सबसे पहले आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगी, उस लिंक पे क्लिक करके सिंपली आपको इस वेबसाइट पे आ जाना है, ठीक है। या फिर आपको कोई दिक्कत आ रही है लिंक पे क्लिक करने में तो यहाँ पर आपको गूगल पे चले जाना है या फिर कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है बैंक ऑफ बड़ौदा और यहाँ पे आपको सर्च कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे सर्च कीजिएगा आपके सामने जो पहला वाला वेबसाइट खुल के आएगा जो कि बैंक ऑफ बड़ौदा का ऑफिशियल वेबसाइट होगा, उसी पे आपको ओपन कर लेना है। यहाँ पर ओपन करने के बाद आप बैंक ऑफ बड़ौदा के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे। अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेविंग अकाउंट का, ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको सेविंग अकाउंट का, तो सिंपली आपको इसी पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेविंग अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा आपको थोड़ा सा यहाँ पे वेट कर लेना है। अब यहाँ पे एक नया सा पेज खुल करके आएगा, यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करते जाना है और नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा अकाउंट फॉर इंडिविजुअल, तो सिंपली आपको अकाउंट फॉर इंडिविजुअल पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें दो ऑप्शन मिलता है, नो मोर और अप्लाई नाउ, ठीक है। तो सबसे पहले हम थोड़ा सा इस अकाउंट के बेनिफिट्स के बारे में जान लेते हैं कि यहाँ पर अकाउंट को ओपन करने के बाद आपको क्या-क्या बेनिफिट्स मिलेंगे। तो उसके लिए हम नो मोर पे क्लिक करते हैं, आपको अप्लाई करके भी हम, हम ऑनलाइन यहाँ पे दिखाएंगे, वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। तो गाइस सबसे, सबसे पहले चलिए बात कर लेते हैं कि यहाँ पर आपको क्या-क्या बेनिफिट्स मिलेंगे। तो यदि हम बेनिफिट्स की बात करें तो ये एक जीरो बैलेंस का सेविंग अकाउंट है, यहाँ पर आपको थोड़ा सा भी बैलेंस को मेंटेन नहीं करना पड़ता है। साथ ही साथ यहाँ पे फीचर्स की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको जो है अ, सबसे पहले आपको चेकबुक की और पासबुक की फैसिलिटी मिल जाती है। उसके बाद से यहाँ पर आपको एक मोबाइल बैंकिंग, इंटरनेट बैंकिंग और डेबिट कार्ड जैसी फैसिलिटीज़ आपको देखने को मिल जाती है, जिसके थ्रू आप ऑनलाइन ट्रांजेक्शन वगैरह भी कर सकते हो। और इसमें जो एटीएम कार्ड आपको मिलता है उस पर आप यूपीआई ऐप्स को भी इस्तेमाल आसानी से कर सकते हो। तो गाइज यहाँ पर जो आपको इंटरेस्ट मिलता है, आपको जो है पैसे रखने पे बैंक में, वो जो इंटरेस्ट है अदर सेविंग अकाउंट की तरह ही मिलता है। जो भी interest other saving account open करने पे आपको मिलता है, यानी जो भी, अ, बैंक ऑफ बड़ौदा में किसी और अकाउंट को ओपन करने में आपको इंटरेस्ट मिलता है, वही इंटरेस्ट आपको यहाँ पर भी देखने को मिल जाता है। तो गाइज ये थे कुछ यहाँ पर फायदे अकाउंट ओपन कराने के। अब हमें अप्लाई करने के लिए क्या करना है, हमें सिंपली बैक आना है और बैक आने के बाद हमें क्या करना है, नीचे जाना है, नीचे फिर से उसी सेक्शन में जाना है, यहाँ पर अकाउंट फॉर इंडिविजुअल पे क्लिक करना है।
और यहाँ पर हमें एक अप्लाई नाउ का नीचे ऑप्शन मिल जाता है, तो सिंपली हमें इसी पे क्लिक कर देना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद सिंपली हमारे सामने कुछ इस तरीके का फॉर्म खुल करके आ जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले हमें यहाँ पर अपना नाम डाल लेना है, यहाँ पर हमें अपना ईमेल आईडी डाल लेना है, यहाँ पर अपना फ़ोन नंबर डाल लेना है। तो चलिए हम फटाफट से ये डिटेल इंटर कर लेते हैं। तो गाइज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे अपना नाम, यहाँ पर अपना ईमेल आईडी और यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर जो है एंटर कर दिया है। गाइज़ याद रखें कि यहाँ पर जो आप ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर डालेंगे वहीं आपके बैंक अकाउंट से यहाँ पर लिंक हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या करना है, नीचे आपको एक स्टेट का ऑप्शन मिलता है, तो सिंपली आपको स्टेट पे क्लिक करना है और आपका जो भी स्टेट हो यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। स्टेट को सेलेक्ट करने के बाद नीचे आपको एक सिटी का ऑप्शन मिलता है, तो सिंपली आपका जो भी सिटी है आपको सिंपली वहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो गाइज़ आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे अपना सिटी सेलेक्ट कर लिया है। सिटी को सेलेक्ट करने के बाद हमको सिंपली नीचे पे क्लिक करना है और नीचे एक ब्रांच का आपको ऑप्शन मिल जाता है, तो सिंपली यहाँ पे आपको ब्रांच पे क्लिक करना है और आपका जो है जो भी ब्रांच होगा आपके आसपास वो सारे ब्रांच यहाँ पे ओपन होकर आ जाएंगे। तो आपके आसपास सबसे नज़दीक जो भी ब्रांच होगा आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा, जिसमें भी आपको अकाउंट ओपन कराना है। तो यहाँ पर ब्रांच को सेलेक्ट करने के बाद आपको सिंपली नीचे एक वेरिफिकेशन कोड का ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पर एक बॉक्स में आपको यहाँ पर कुछ कोड लिखे रहते हैं, उस कोड को आपको बगल वाले इस वाले बॉक्स में आपको एंटर कर देना होता है। तो चलिए हम अपना कोड एंटर कर लेते हैं। तो गाइस कोड को एंटर करने के बाद यहाँ पर नीचे आपको एक टर्म्स एंड कंडीशन का बॉक्स मिलता है, तो सिंपली इसी पे क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद नीचे यहाँ पे आपको एक सबमिट का ऑप्शन मिलता है, तो सिंपली इस सबमिट के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है।
तो गाइस सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल करके आ जाएगा। यहाँ पर बोला जाएगा thanks for showing your interest in Bank of Baroda. यहाँ पर our executive will contact you shortly. तो यहाँ पर आपसे बताया जा रहा है कि आपको बैंक ऑफ बड़ौदा की तरफ से thanks किया जा रहा है और बताया जा रहा है कि यहाँ पर बैंक ऑफ बड़ौदा के जो कर्मचारी हैं आपसे तुरंत के तुरंत यहाँ पर कॉन्टैक्ट करेंगे और कॉन्टैक्ट करने के बाद वो आपसे कुछ डॉक्यूमेंट मांगेंगे, तो सिंपली आपको वो सारे डॉक्यूमेंट दे देने हैं और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा लेना है। उसके बाद से यदि आपके एरिया में डोर स्टेप बैंकिंग का सर्विस मौजूद होगा तो आपके घर पे आकर के यहाँ पर बैंक ऑफ बड़ौदा के कर्मचारी आपके बैंक अकाउंट को ओपन कर देंगे। यहाँ पर आपको करना क्या है, आपको उनसे बोलना है कि हमें जो है अपने घर पे अकाउंट ओपन कराना है, हमें डोर स्टेप सर्विस का ऑप्शन चाहिए, तो वो यहाँ पे चेक करके आपको बता देंगे कि आपके एरिया में वो सर्विस है या फिर नहीं है। इसके बाद से आप बात कर लेते हैं कि यहाँ पे आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लेंगे। तो यहाँ पे आपका आधार कार्ड होगा, पैन कार्ड होगा और आपके जो है फोटो भी लग सकते हैं। तो सिंपली आपको ये सारी चीज़ें रख लेनी है। यदि आप माइनर है तो यहाँ पर आपको आधार कार्ड लेंगे और सिर्फ और सिर्फ आपका फोटो लगेगा और उस पर जो भी डिटेल लिखा रहेगा वो आपसे यहाँ पर बैंक ऑफ बड़ौदा के कर्मचारियों द्वारा यहाँ पे आपको पूछा जाएगा। और साथ ही साथ यहाँ पर आपका जो है ATM card, mobile banking, chequebook, passbook, जो भी चीज़ें हैं आपको यहाँ पर उनसे बताना है कि हमें ये सारी चीज़ें चाहिए और वो जो है अकाउंट खुलने के बाद ये सारी चीज़ें आपको जो है यहाँ पर पोस्ट ऑफिस के एड्रेस पे सेंड कर दी जाएगी। तो गाइज़ उम्मीद करता हूँ कि वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन आपके लिए यहाँ पर अच्छी साबित हुई होगी। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और इस पर कमेंट जरूर करें और ऐसे ही वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय, टेक केयर।